दोस्तों, यूपी के Farrukhabad में निर्वाचन आयोग के गोदाम में आग लग गई। आग लगने से दर्जनों EVM मशीनें जल गई। गोदाम में बिजली की फिटिंग भी नहीं है तो आग कैसे लगी? अब सवाल उठता है, आग लगी है या लगाई गई है? EVM से वोटिंग को लेकर विपक्षी दल हमेशा से सवाल उठाते रहे हैं, कहीं कोई सबूत मिटाने की कोशिश तो नहीं की गई। नमस्कार दोस्तों, मैं himanshi kashyap आपके साथ, आप देख रहे हैं Janta Ki Awaz. आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर पहली बार Janta Ki Awaz News Channel को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और घंटी जरूर बजाएं, चैनल की भी और सरकार की भी। आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जनता का साथ दीजिए और उसकी ताकत बनिए, Janta Ki Awaz बनिए और हो सके तो इसके लिए चैनल को ज्वाइन भी करें। दोस्तों, इस तरह के सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि EVM हमेशा से विवादों में रहा है। विपक्ष का कहना है बीजेपी EVM से खेल करती है। यूपी के चुनाव के दौरान भी यही आरोप लगे और हाल ही में हुए मध्य प्रदेश चुनाव में भी बीजेपी की जीत के बाद EVM की धांधली के आरोप लगे और इंडिया गठबंधन की बैठक में भी विपक्षी दलों ने प्रस्ताव पारित करके EVM को खारिज किया था। दोस्तों, इन सबके बीच अचानक से खबर आना कि गोदाम में आग लग गई जिसमें 800 EVM रखी हुई थी, ये सवाल खड़ा करता है कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं। अब इन आरोपों में कितनी सच्चाई है ये तो जांच के बाद ही सामने आएगा। फिलहाल इस घटना ने सभी को हैरान कर दिया है। दरअसल मामला ये है, बुधवार को चुनाव आयोग के गोदाम में अचानक आग लग गई। गोदाम में रखी एक दर्जन से ज्यादा EVM मशीनें जलकर बर्बाद हो गई और हैरान करने वाली बात यह है कि जिस गोदाम में EVM मशीनें रखी थी उस गोदाम में बिजली का कनेक्शन नहीं था। ऐसे में शॉर्ट सर्किट से आग लगने की भी आशंका नहीं जताई जा सकती। इस रहस्यमयी आग को लेकर सपा मुखिया akhilesh yadav ने भी सवाल उठाए हैं। उन्होंने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा है कि Farrukhabad में 800 EVM जली, बिना शॉर्ट सर्किट के लगी आग से शक का धुआं उठ रहा है। सुबह चुनाव आयोग के गोदाम में आग लग गई जिसकी वजह से अफरा तफरी मच गई। आग की सूचना पर पहुंची फायर ब्रिगेड टीम को गोदाम के अंदर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा था। गोदाम में धुआं भर गया था। फायर ब्रिगेड की टीम ने दीवार पर होल बनाकर पानी की बौछार की। आधे घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। सिटी मजिस्ट्रेट सतीश चंद्र के मुताबिक गोदाम में आग लगने की वजह स्पष्ट नहीं हो पाई। गोदाम के अंदर बिजली फिटिंग भी नहीं है, ऐसे में शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका भी नहीं जताई जा सकती। आग बुझाए जाने के बाद में गोदाम के अंदर जूट के कुछ टुकड़े अधजले अवस्था और किसी रासायनिक पदार्थ में भीगे हुए बताए जा रहे थे, जिसके बाद में किसी के द्वारा आग लगाए जाने की अधिक आशंका व्यक्त की जाने लगी। झूठ के फोटो सोशल मीडिया पर वायरल है। सिटी मजिस्ट्रेट ने डीवीआर को सुरक्षित करने के निर्देश दिए हैं। जांच के बाद ही गोदाम में आग लगने का कारण पता चल पाएगा। दोस्तों, नियम अनुसार वेयर हाउस बेसमेंट में विद्युतीकरण की अनुमति नहीं है। हालांकि विभागीय सूत्रों के अनुसार बेसमेंट में बिजली कनेक्शन था। जांच के बाद विद्युत अधिकारियों ने शॉर्ट सर्किट की संभावना से इनकार कर दिया। जिलाधिकारी संजय कुमार सिंह ने बताया कि अज्ञात कारणों से लगी है आग। सबसे पहले इसमें लापरवाही प्रतीत हो रही है, जांच कराई जा रही है। इसके लिए तीन सदस्यीय समिति गठित कर दी गई है। इसमें नगर मजिस्ट्रेट के अलावा मुख्य अग्निशमन अधिकारी व विद्युत सुरक्षा के अधिकारियों को शामिल किया गया है। अभी तक की जानकारी के अनुसार सात सौ बासठ बैलेट यूनिट, अठहत्तर कंट्रोल यूनिट और तीन सौ अड़तीस वीवीपीएटी क्षतिग्रस्त होने की सूचना है। यह बची हुई और खराब EVM थी। उन्होंने घटना में लापरवाही के बिंदु पर भी जांच किए जाने की बात कही गई है। दोस्तों, विपक्ष EVM पर लगातार सवाल उठाता रहा है। विपक्ष बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग करता रहा। यानी विपक्ष का मानना है कि आग लगी नहीं, लगाई गई है। अब विपक्ष के आरोप सही है या गलत, अपनी राय कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Janta Ki Awaz.